अस्सलामुअलैकुम friends, welcome to my kitchen. आज आपके साथ RAGI, गेहूँ और काला चावल का आटे के साथ एक स्वीट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। ये ऑलरेडी मैंने BLACK RICE HALWA के नाम से पोस्ट कर चुकी हूँ। उसी रेसिपी को गेहूँ का आटा के साथ और RAGI के आटा के साथ बनाने वाली हूँ। तो चलिए इसको शुरुआत करती हूँ। इसके लिए RAGI का आटा, गेहूँ का आटा और काला चावल का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। एक पैन रहेंगे। फर्स्ट हम BLACK RICE HALWA बना लेंगे। इसके लिए एक अंडा को क्रैक करके एक पैन में डाल लेंगे। इसकी मेजरमेंट के लिए इस तरह के चम्मच ले लीजिए। सेम चम्मच से पूरी इंग्रेडिएंट्स को मेजर कर लें। फर्स्ट आटा उसी नाप से एक चम्मच शुगर और उसी नाप से एक चम्मच ऑयल या घी ऐड कर लें। इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसको मिक्स करने के बाद चूल्हे में रखकर पाँच मिनट के लिए पकाना है। पाँच मिनट में ये हलवा पक जाएगा। चलाते हुए पकाएं। अगर आपको घी का फ्लेवर पसंद है तो एक चम्मच घी ऐड कर लें ऑयल की जगह, वरना हलवा पकते समय एक टीस्पून या एक टेबलस्पून घी को फ्लेवर के लिए ऐड कर लें। तो देखिए हलवा जमना शुरू हो गया है। इस वक्त एक टीस्पून घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसको ऐड करने के बाद सिर्फ दो मिनट पकाएं तो हमारी BLACK RICE HALWA तैयार है। इसको बाहर निकाल लेती हूँ। तो एक बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद इसी पैन में दूसरा हलवा को तैयार कर लेती हूँ। नेक्स्ट हम गेहूं के आटे की हलवा बना लेंगे। सेम मेजरमेंट के साथ एक अंडा, एक चम्मच आटा और एक चम्मच शक्कर और एक चम्मच ऑयल को ऐड कर लेती हूँ। फिर से इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। इसको मिक्स करने के बाद चूल्हे में रखकर पाँच मिनट तक पका लें। तो देखिए हलवा जमना शुरू हो गया है। इस टाइम हम घी को ऐड कर लेंगे एक टीस्पून। तो घी को ऐड करने के बाद एक दो मिनट पका लेंगे। तो देखिए हमारी गेहूँ के आटे के साथ एक सिंपल सा हलवा बनकर तैयार है। इसको बाहर निकाल लेती हूँ। इसको डिश आउट कर लेती हूँ। इसी तरह RAGI के आटे के साथ हलवा तैयार कर लेती हूँ। सेम पैन में एक चम्मच आटा, एक अंडा, एक चम्मच शुगर, एक चम्मच ऑयल ऐड कर लेती हूँ। फिर से इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करके पाँच मिनट तक पका लेती हूँ। तो देखिए हमारी हलवा जमना शुरू हो गया है। इस वक्त हम घी का इस्तेमाल कर लेंगे एक टीस्पून। अगर आप चाहें तो घी का इस्तेमाल करें, वरना घी को स्किप कर दें। इस रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई करिए, एकदम सिंपल रेसिपी है। ये एक अंडे की मेजरमेंट में दो मेंबर खा सकते हैं एज अ स्नैक्स। अगर आपको और चाहिए तो इसी मेजरमेंट को डबल कर लीजिए।
तो देखिए हमारी BLACK RICE HALWA, गेहूं के आटे के साथ हलवा और RAGI हलवा तैयार है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। अगर मेरे चैनल में आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। इसको ज़रूर ट्राई करिए, ट्राई करके कमेंट ज़रूर करें। ये एकदम सिंपल रेसिपी है। अगर कोई गेस्ट आए तो फ़ौरन इसको बनाकर सर्व कर सकते हैं। अल्लाह हाफिज़, बाय।